Hello students, welcome to my channel home science exam master. आज हम लोग अपने मॉडल प्रैक्टिस सेट पे और प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। तो आज मैं जो आपके लिए लेकर के आई हूँ उसमें आप देखेंगे कि मैं उसकी व्याख्या भी करूँगी और आपको R D A twenty twenty के भी कुछ फैक्ट्स बताऊँगी जो उसमें दिया हुआ है। तो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहूँगी, कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। पहला प्रश्न है मेरा, ऊर्जा एवं ऊष्मा उत्पादक तत्व होते हैं। ऊर्जा एवं ऊष्मा उत्पादक तत्व कौन से होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल और रुद्राक्ष। तो ऊर्जा उत्पादक और ऊष्मा, ऊर्जा एवं ऊष्मा उत्पादक तत्व की बात यहाँ पर कर रहा है ये। तो करेक्ट आंसर हो जाता है ऊर्जा, एनर्जी हमें किससे मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से। और ऊष्मा उत्पादक में हमारा आपके लिपिड्स, वसा आ जाता है, जिसमें से क्या, जैसे जो आपके फैट है वो उसके अंतर्गत बॉडी फैट जो है वो क्या करता है, ऊष्मा उत्पन्न करने का कार्य करता है हमारे शरीर में। अगला प्रश्न है, रक्षात्मक एवं स्वास्थ्यदायक पोषक तत्व होते हैं। अच्छा, रक्षात्मक मतलब सुरक्षा प्रदान करने वाले और आपको हेल्दी रखने वाले पोषक तत्व तो कौन से होते हैं। तो जब भी रक्षात्मक सुरक्षात्मक की बात होती है तो ऑप्शन मैं बताऊं आपको, प्रोटीन, विटामिन और खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट और वसा, जल और रुक्षा, रुक्षांश। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होता है। जब भी आप सुरक्षा, इम्यूनिटी, इस टाइप के कोई भी वर्ड आ जाए तो वहाँ पे विटामिन और खनिज लवण की बात होती है। और साथ में आपके बॉडी को रेगुलेट करने के लिए भी अगर पोषक तत्व को पूछा जाए तब भी उसका आंसर विटामिन ही होता है। शरीर का नियमन बनाए रखता है। वनस्पति प्रोटीन का उत्तम साधन है। वनस्पति प्रोटीन मतलब आपके प्लांट, जो आपके प्रोटीन है, प्लांट से प्राप्त होने वाले प्रोटीन, उसका, उसकी बात कर रहा है। सोयाबीन, मूंगफली, चुकंदर और नींबू। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब भी आपको वनस्पति प्रोटीन पूछेगा, आप आंख बंद करके किसका, सोयाबीन लगा देंगे। तो सोयाबीन जो है वो हमारे प्रोटीन का सबसे ज़्यादा, जिसकी कि न्यूट्रिटिव वैल्यू क्या है, सबसे ज़्यादा है प्रोटीन में। जितने ज़्यादा प्रोटीन का कैसे हम लोग करते हैं, जितने ज़्यादा अमीनो एसिड्स उस तत्व में पाए जाते हैं वही क्या है, उसकी जो प्रोटीन वैल्यू, मतलब कि उसकी जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है वो बढ़ जाती है, उसका पोषक मूल्य बढ़ जाता है उससे, जितने ज़्यादा अमीनो एसिड्स की संख्या होगी। सोडियम कार्बोनेट का कार्य नहीं है, रक्त की वृद्धि करना, शरीर के क्षार अम्ल में संतुलन रखना। और यहाँ पर दो ऑप्शन आए नहीं है तो मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। पाचक रसों का निर्माण करना और दांतों को बनाए रखना है, दांतों को स्वस्थ रखना। कौन सा? पाचक रसों का निर्माण करना, पाचक रस है, पाचक रसों का क्या करेगा, निर्माण करेगा। ठीक है, निर्माण करेगा।
और क्या आपका टीथ फॉर्मेशन है, मतलब कि दांतों को हेल्दी रखेगा आपका, हाँ, टीथ को आपको वृद्धि बनाए रखेगा। तो यहाँ पे कार्य नहीं है पूछा है, ठीक है। और सोडियम बाइकार्बोनेट का आपका टीथ को भी हेल्दी रखेगा, रक्त की भी वृद्धि करेगा, पाचक रसों का भी निर्माण करेगा, लेकिन शरीर के अम्ल क्षार के संतुलन को नहीं बनाए रखेगा। तो पीएच वैल्यू मेंटेन करने के लिए किसका आवश्यकता होती है? प्रोटीन की आवश्यकता होती है। और फिर और जो हमारी एल्कली डाइट होती है वो हमारे शरीर के पीएच को बहुत ही अच्छे से रेगुलेट करती है। अगर रक्त का पीएच मान अगर पूछा जाएगा तो क्या होगा? 7.4 है ना, ठीक। और वाटर का अगर पूछा जाए तो 7 हो जाएगा, क्योंकि 7 क्या है? न्यूट्रल है। ऊर्जा एवं ऊष्मा उत्पादक पोषक तत्व होते हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, सॉरी रिपीट हो गया। प्रजनन तंत्र को स्वस्थ रखता है vitamin E, vitamin B, vitamin A और विटामिन के, ठीक है। तो विटामिन ई की अगर हम बात करें कि जो विटामिन ई है यही क्या है, हमारे जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसको स्वस्थ रखता है, बांझपन को नहीं होने देता है। हाँ, उसके साथ ही साथ में आपका ये सौंदर्य प्रोटीन के नाम से भी जाना जाता है। विटामिन बी की बात करें तो बी में बी वन, बी टू और आपका बी थ्री, इस अलग जो पूरा बी कॉम्प्लेक्स का है, तो सबके अलग अलग कार्य हैं। जैसे अगर कहें कि विटामिन बी वन की कमी से क्या हो जाएगा तो बेरी बेरी हो जाएगा। जैसे चिलोसिस है, एंगुलर स्टोमेटाइटिस है, तो ये आपकी राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू की कमी से हो जाता है, और आपका विटामिन सी की कमी से स्कर्वी हो जाता है। तो जितने भी विटामिन हैं उनकी कमी की बात कर रहा है। या विटामिन ए की कमी से क्या, विटामिन ए इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है, ठीक है। और विटामिन बी का क्या है, थायमिन है। विटामिन ए है आपका, तो विटामिन ए की कमी से क्या होता है, रतौंधी हो जाती है, ठीक है। कौन सा रोग हो जाता है, रतौंधी रोग हो जाता है। विटामिन की एक आता है जीरोप्थाल्मिया, वो भी विटामिन ए की कमी से होता है। और विटामिन के क्या है, ये ब्लड क्लॉटिंग के लिए आवश्यक होता है, जिसमें एक, जिसमें कौन सा प्रोटीन, थ्रोम्बिन नामक प्रोटीन भी इसके साथ में कार्य करता है और ये ब्लड क्लॉटिंग में सहायता प्रदान करता है। टमाटर, हरी सब्जियां, आंवला, नींबू, नारंगी, गाजर, अमरूद, अंगूर, सेब, पूरा आपका विटामिन सी का भंडार है इसमें, तो आंख बंद करके आप लगा दें। हम जानते ही हैं आंवला है हमारा, नींबू है, ये सब विटामिन सी का अच्छा सोर्स है। देखने लायक क्या है, बंद गोभी, हरी मिर्च, इसको भी आप ध्यान में रखें। और अंकुर अनाज में होता नहीं है, लेकिन जब उसको हम क्या करते हैं, अंकुरित कर देते हैं, तो उसमें क्या होता है, विटामिन सी आ जाता है, जिससे पाचनशीलता को बढ़ाता है, फाइबर्स के लिए, बॉडी के मतलब हमारे गट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो आंसर यहाँ पर आपका सही होता है विटामिन सी। भारी कार्य करने वाले वयस्क पुरुष की आवश्यकता क्या है, तो आरडीए के अनुसार पूछा है, तो ये आरडीए टू टू टेन का है, ठीक, ट्वेंटी टेन का है, ठीक है। तो ट्वेंटी टेन का है तो इसमें उनतीस सौ कैलोरी जो आपका हैवी वर्कर है उसके लिए है। लेकिन अगर मैं ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करूँ, आरडीए ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये जानिए कि आरडीए ट्वेंटी ट्वेंटी में कैलोरी यानी कि एनर्जी को कोई जगह नहीं दी गई, उसकी जगह किसके क्या चीज़ आई है, ई ए आर आया है, ठीक है।
आपका क्या है? ई ए आर मतलब एस्टिमेटेड एवरेज रिकमेंडेशन, ठीक है। पूछेगा, मुझे लगता है यहाँ से प्रश्न जरूर आएगा, ई ए आर की बात होगी। ई ए आर क्या है? एस्टिमेटेड एवरेज रिकमेंडेशन, ठीक। तो ये क्या है? ये एस्टिमेटेड एवरेज रिकमेंडेशन जो है, मतलब कि ये अनुमान लगाया गया है, जो कि ये, ये भी, ये पूरी पॉपुलेशन के लिए ये इनफ नहीं है, इसीलिए आरडीए की ज़रूरत है। एस्टिमेटेड एवरेज जो रिकमेंडेशन है, तो क्या ये खाली कैलोरी के लिए नहीं, ये सारे पोषक तत्वों के लिए है, लेकिन ये सिर्फ इसमें ऊर्जा को लिया गया है, ऊर्जा के लिए ई ए आर आया है। आरडीए में ये कैलोरी, कैलोरी को कोई जगह नहीं मिली है, तो ई ए आर को आप याद रखेंगे। अच्छा, ट्वेंटी ट्वेंटी का अगर हम बताएं कि भारी कार्य करने वाले पुरुष में, तो जो आपके हैवी वर्कर हैं, ओके, हैवी वर्कर हैं, उनका कितना होता है? इनका है चौंतीस सौ सत्तर, ठीक है। फिर उसके बाद मॉडरेट वर्कर की बात करें तो मॉडरेट वर्कर में देखिए शायद जगह हो इसमें, हम्म, तो ये, ये तो आपका हैवी वर्कर का हो गया, ओके। ये अब मैं कैलोरी आपको बता रही हूँ मैन की, और उसके बाद आता है मॉडरेट वर्कर। मॉडरेट वर्कर का कितना हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन टेन, ओके। और अगर सेडेंट्री वर्कर है तो उसका हो जाता है ट्वेंटी वन टेन। छः सौ कैलोरी ये बढ़ती है, इक्कीस सौ दस और सत्ताईस सौ दस, ठीक। और चौंतीस सौ सत्तर जो है ये हैवी वर्कर का है, ये सेडेंट्री वर्कर का है और ये मॉडरेट वर्कर का है। ये आपको पता होगा कि सेडेंट्री वर्कर क्या है। सेडेंट्री वर्कर जैसे हमारे I S, P C S और डॉक्टर्स, मतलब ये ये सब आते हैं जो कि बैठे-बैठे मानसिक कार्य ज़्यादा करते हैं। मॉडरेट में वो सारे लोग आते हैं जो मेंटल और फिजिकल दोनों काम करते हैं। जैसे मैं एग्जांपल लूँ, जैसे क्लर्क हैं, टीचर हैं, या हम सब हैं होम मेकर्स। होम मेकर्स नहीं कहूँगी, जैसे मतलब हम लोग भी टीचर हैं तो घर का भी काम कर रहे हैं, बाहर का भी काम कर रहे हैं, तो हम भी मॉडरेट में आएंगे। और हैवी वर्कर में कौन से आते हैं? जो मजदूर होते हैं, जो काम कर, कर रहे हैं, जैसे कि डेली वेजेस पे हमारे यहाँ आते हैं मजदूर काम करने के लिए, घर बनाने के लिए आते हैं और खेतों में काम करते हैं मजदूर। धान की रोपाई आजकल चल रही है, तो वहाँ सब ये सब किसके अंतर्गत आएंगे? हैवी वर्कर। और उनको कैसे याद करेंगे हम? चौंतीस सौ सत्तर हैवी वर्कर चौंतीस सौ सत्तर, आपका सेडेंट्री हो गया इक्कीस दस और मॉडरेट हो गया सत्ताईस दस। इस तरह से आप इसको बिल्कुल रट लीजिए। यहाँ से प्रश्न जरूर आते हैं और फ्री के आपके दो नंबर दे जाते हैं रटने से, ठीक है। फिर अग, यहाँ पर फिर अगला प्रश्न है, गर्भवती महिलाओं की प्रतिदिन कितना अतिरिक्त कैल्शियम आईसीएमआर द्वारा निर्धारित किया गया है? इन प्रश्नों को मेरा लेने का उद्देश्य ही यही था कि मैं थोड़ा सा आरडीए के बारे में आपको बताऊं। मैं जानती हूं कि आप लोगों में से ज़्यादातर लोगों ने आरडीए की टेबल क्या कर ली है अपने पास, उसका पीडीएफ उनको मिल गया होगा और आप लोगों का शायद याद भी हो गया हो सभी को, तो एक बार आपका रिवीजन भी हो जाएगा, आप अपनी तैयारी को परख भी पाएंगे। और प्रतिदिन कितना अतिरिक्त कैल्शियम की आवश्यकता होती है, तो जो आई के अनुसार था, उसमें पाँच सौ, पाँच सौ से छः सौ मिलीग्राम जो ट्वेंटी टेन का था, ठीक है, ये इसकी बात हम करते हैं। और जो प्रेजेंट में ट्वेंटी ट्वेंटी वाला है उसमें क्या है हमारा, ट्वेंटी ट्वेंटी वाला है उसमें एक हज़ार आपका मिलीग्राम एम जी, ये क्या है आपका अनुशंसा किसकी की गई है, कैल्शियम की की गई है, ठीक है। तो अतिरिक्त कैल्शियम का कितना, एक हज़ार एम जी। तो ये जो है एक हज़ार एम जी ये नहीं कि सिर्फ गर्भवती महिलाओं के लिए है, ये मैन के लिए भी एक हज़ार है, चाहे वो सेडेंटरी मॉडरेट एवं हैवी वर्कर है उनके लिए भी वन थाउजेंड है, वुमेन्स के लिए भी वन थाउजेंड है, और साथ में जो प्रेग्नेंट लेडी हैं, प्रेग्नेंट लेडी हैं उनके लिए भी एक हज़ार है। तो इसमें आपको ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं, फिर आपको वैल्यू याद रखनी है, बार बार रिवीजन से ये चीज़ें आपकी पक्की होती जाएंगी। हर एक वर्ष के शिशु के लिए दैनिक विटामिन ए की मात्रा होनी चाहिए, मतलब रोज़ में विटामिन ए की कितनी मात्रा होनी चाहिए, एक हज़ार आयु, पंद्रह हज़ार आयु और इंटरनेशनल यूनिट और पाँच सौ इंटरनेशनल यूनिट, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें भी बदलाव हुआ है। तो जो टेन के अनुसार है ये सब सब आपका टेन ट्वेंटी टेन के अनुसार ही है, ओके, ये आपका ट्वेंटी टेन के अनुसार ही है। तो इस यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है पंद्रह सौ इंटरनेशनल यूनिट। लेकिन अगर हम ट्वेंटी ट्वेंटी पे जाएँ तो ट्वेंटी ट्वेंटी पे जाएंगे तो यहाँ पर तीन सौ पचास यू जी दैनिक आहार किया गया है, ठीक, ये दैनिक आहार है। फिर अगले पे हम जाते हैं, एक से तीन वर्ष तथा चार से छः वर्ष के बालक के लिए आईसीएमआर द्वारा कितनी कैलोरी ऊर्जा दैनिक दैनिक निर्धारित की गई है? तो आईसीएमआर के द्वारा, तो आईसीएमआर ने कितनी दैनिक ऊर्जा बताई है? बारह सौ से पंद्रह सौ कैलोरी, दो सौ से पाँच सौ, दो हज़ार से बाईस सौ, तीन हज़ार से तीन हज़ार दो सौ कैलोरी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ये दो सौ, दो हज़ार दस के अनुसार होता है बारह सौ से पंद्रह सौ, मतलब एक से तीन वर्ष के लिए बारह सौ और चार से छः वर्ष के लिए पंद्रह सौ। ये पहले का है हमारा। अच्छा, हम करंट की बात करें, हम अपने किसकी बात करते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करते हैं। यहाँ पर ई ए आर के अनुसार देखिए कैलोरी की मात्रा पूछा है तो ई ए आर के अनुसार हो जाएगा आपका, आपका क्या हो जाएगा, एस्टिमेटेड एवरेज रिकमेंडेशन है, उसके अनुसार क्या है यहाँ पर, ये है आपका ग्यारह दस और तेरह साठ, ठीक। तो एक से तीन वर्ष के लिए ये हो जाएगी और आपकी चार से छः वर्ष के लिए बालक के लिए ये हो जाएगी। चाहे आपके तीन से एक से तीन वर्ष या चार से छः वर्ष, चाहे बालक पूछे चाहे बालिका, दोनों सेम ही होता है, ठीक। तो इस तरह से आप देखें तो यहाँ पर ये हो जाएगा। और कैलोरी क्या पहले से कम हुई है कि ज़्यादा, ये भी आपको ध्यान रखना है। कैलोरी हमारी क्या पहले से कम हुई है।
विटामिन बी थ्री की कमी से होने वाला रोग कौन सा रोग है जो विटामिन पेलाग्रा, स्कर्वी, रिकेट्स, रतौंधी? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है आपका विटामिन बी थ्री की कमी से क्या हो जाता है? पेलाग्रा। बी वन की कमी से क्या हो जाता है? बेरी बेरी। हाँ आप क्या हो जाता है? बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। अगर बी टू की बात करें, राइबोफ्लेविन की बात करते हैं तो angular stomatitis vitamin B two की कमी से हो जाता है। और सी की, यहाँ पर सी दिया हुआ है, सी से हम जानते हैं सभी, बचपन से पढ़ते हैं स्कर्वी। और विटामिन और आपका रिकेट्स की बात करें, रिकेट्स जो है ये विटामिन डी की कमी से होता है। रतौंधी हमें विटामिन ए की डिफिशियंसी से होने वाली डिजीज़ है। आयोडीन की कमी से उत्पन्न रोग कौन सा है? मिक्सेडेमा, घेंघा और क्रेटिनिज्म। अच्छा, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ये नहीं कि आयोडीन की कमी देखा और फट से घेंघे पे लगा दिया। हाँ, आपको देखना है कि ये पूछ क्या रहा है और सारे टर्म्स को ठीक से क्वेश्चन, जब भी आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठें आप इस चीज़ का बहुत ध्यान रखें कि प्रश्न को सबसे पहले बहुत अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद ही आंसर करना है। क्या होता है, जल्दी जल्दी करने के चक्कर में हम लोग बहुत कुछ गलत कर देते हैं। तो यहाँ पर आयोडीन की कमी से उत्पन्न वाला, होने वाला रोग क्या है? उपयुक्त सभी है। अच्छा, मिक्स एडिमा क्या है? यहाँ पर क्या होता है, आपके मुंह पर गले के पास क्या हो जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, गले और सीने के पास में स्वेलिंग आती है और पैर के निचले हिस्से में भी क्या होती है, स्वेलिंग आ जाती है। अच्छा, इससे होता क्या है, इससे क्या होता है, जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम, सांस लेने में परेशानी होती है। और जो ये हमारी थायराइड ग्लैंड मतलब का सिक्रीशन ठीक से ना होने के कारण ऐसा काम होता है। फिर हम बात करते हैं क्रेटिनिज्म की। क्रेटिनिज्म क्या है? कुछ नहीं है, क्रेटिनिज्म आपका फिजिकली और मेंटली रिटार्डेशन है। हैं? जैसे फिजिकली और मेंटली रिटार्डेशन मतलब दिमागी रूप से, शारीरिक और मानसिक रूप से अक्षमता टाइप की, मतलब जैसे मंद बुद्धि टाइप के बच्चे इस टाइप के होते हैं, नाटे मोटे इस टाइप के बच्चे हो जाएंगे तो वो क्रेटिनिज्म के अंतर्गत आएंगे। और ग्वाइटर हम सभी जानते हैं क्या होती है, ये हमारी जो थायराइड ग्लैंड है वो क्या होती है, फूल जाती है गले के गले के पास में, तो ये क्या हो जाता है, ग्वाइटर इससे हो जाता है। तो उपयुक्त सभी करेक्ट आंसर। फ्राइनोडर्मा रोग होता है प्रोटीन की कमी से, वसा की कमी से, कार्बोहाइड्रेट की कमी से और विटामिन की कमी से। अच्छा, फ्राइनोडर्मा जो रोग है ये वसा की कमी से होने वाला रोग है, ये आंसर है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि टोड लाइक स्किन, जैसे हम लोग इसको स्किन टोड भी कहते हैं, फ्राइनोडर्मा टोड लाइक स्किन भी कहते हैं, मतलब कि जैसे मेढक होता है ना, मेढक के ऊपर इस इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, उसी तरह से इंसान के ऊपर भी इस तरह से उसकी स्किन पे स्ट्रक्चर आ जाते हैं। ये अक्सर कहाँ, ये पीठ के एरिया में या फिर आपके बैक पोर्शन में इस तरह का दाना निकल आता है। तो वही क्या स्थिति है, फ्राइनोडर्मा की है। और ये मेनली जो है विटामिन ए की डिफिशियंसी से होने वाली डिजीज़ है फ्राइनोडर्मा, और इसको टोड स्किन के नाम से भी जानते हैं। तो अब आप याद रखेंगे जो डर्मा वर्ड है ये आपके स्किन से संबंधित है, इसलिए ये फ्राइनोडर्मा क्या हो जाएगी आपकी, जैसे वो सूखी सूखी सी ऐसे कड़ी कड़ी सी स्किन, मोटे मोटे से दाने से निकल जाते हैं।
ये आपका ये कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रसार भारती विधेयक में क्या है? सरकार को अधिक शक्ति प्रदान करना, टीवी व रेडियो को सरकार के नियंत्रण से मुक्त करना, व्यक्ति व्यक्तिगत चैनल को शक्तिशाली बनाना, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होता है सरकार को अधिक शक्ति प्रदान करना, ये हो सकता है प्रसार भारती का वो नहीं, तो ये क्या है? टीवी व रेडियो को सरकार के नियंत्रण से मुक्त करना, मतलब कि जो हमारा मीडिया है उसको क्या करना, सरकार के नियंत्रण से मुक्त करना है। ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट के प्रेशर में आकर के वो गवर्नमेंट की ही के गुणगान करते रहें, अपने दिमाग से भी सोच करके और जनता के हित में, क्योंकि हमारा जो ये स्तंभ है ना, तो ये क्या है, ये मीडिया ही है। फिर अगला प्रश्न है हमारा, लंबे तंतु को क्या कहते हैं? लंबे तंतु, और मैं आप लोग को बताऊं कि मैंने टेक्सटाइल का भी वीडियो बना रखा है, जिसमें कि आपका फाइबर्स के बारे में, फाइबर्स की प्रॉपर्टीज़, प्राइमरी सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़, और साथ में जो आप क्लासिफिकेशन पूरा है फाइबर का वो मैंने पूरा बता दिया है कि आपके कौन से नेचुरल हैं, कौन मैन मेड है, कौन से सिंथेटिक हैं, बहुत कायदे से मैंने बताया। और उसके आगे जो टेक्सटाइल के प्रैक्टिस सेट कराए उस पर भी मैंने पूरा क्लियर करा दिया है। साथ ही साथ में जो आपकी ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी है वहाँ से भी मैंने यहाँ पर समझाने वाले लेक्चर बताए हैं, मतलब लेक्चर आप लेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कौन कौन से राज्य से कहाँ कहाँ से कौन कौन सी एम्ब्रॉयडरी है, तो आप उसको ज़रूर देखें। आगे बढ़ते हैं, लंबे तंतु को क्या कहते हैं? Staple fibre, elongation fibre, filament fibre, blended fibre. नहीं, लंबा अगर तंतु लंबा है तो उसको क्या कहेंगे? ये इसके इसको किसमें, मीटर्स में, मीटर से लेकर के किलो यार्ड में, किलोमीटर्स में भी इसको नापते हैं। ये फिलामेंट फाइबर यहाँ पर आंसर हो जाता है। स्टेपल फाइबर क्या है? छोटे फाइबर है जो कि क्या होते हैं हमारे आधे इंच से लेकर के लगभग अट्ठारह इंच तक, आधे इंच से लेकर के लगभग अट्ठारह इंच तक इनकी लंबाई होती है। इलोंगेशन फाइबर जो है इनको क्या बढ़ाया जाता है, और ब्लेंडेड फाइबर क्या है? ब्लेंडेड फाइबर मतलब दो तरह के फाइबर्स को मिक्स कर दिया, जैसे आपका कॉट्स और वूल, ठीक है, तो मिल करके क्या हो गया, कॉट्स वूल। कॉटन के भी गुण हैं और वूलन के भी गुण हैं। प्रसार कार्यकर्ता की सफलता किस महत्वपूर्ण मौलिक गुण पर निर्भर करती है? उसका जीवन के प्रति रवैया तथा दृष्टिकोण, उसकी वाचनिक तथा संगठनात्मक क्षमता, उसकी व्यक्तित्व तथा जन समुदाय से जुड़ने की क्षमता, उसकी विद्वत्ता तथा बौद्धिकता की क्षमता। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है उसकी व्यक्तित्व तथा जन समुदाय से जुड़ने की क्षमता। जो जो भी प्रसार कार्य करता है वो क्या, उसकी सफलता कैसे निर्भर करेगी? प्रसार कार्य करें या आप कोई भी कार्य करते हैं, जब तक कि आपका व्यक्तित्व ऐसा है, मिलनसार है, लोगों से प्रेम है, कोई, कोई मतलब किसी तरह की पार्शियलिटी आप नहीं करते हैं, सबसे अच्छा व्यवहार रखते हैं, तो क्या अपने आप लोगों से जुड़ने की लोग आपसे आकर्षित होंगे और आपसे लोग जुड़ेंगे। तो उसका व्यक्तित्व जन समुदाय में जुड़ने की क्षमता ही ये बहुत ही महत्वपूर्ण गुण है किसी भी कार्यक्रम में। फैगोसाइट्स क्या है? फैगोसाइट्स क्या करता है? जो बुरे वो बॉडी में कोई भी टॉक्सिक एलिमेंट या कोई विषाणु कुछ भी आया तो उसको खाने का काम करेगा। और अगर खाने का काम कर रहा है तो हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट कर रहा है। तो ये डब्ल्यूबीसी जो हमारा प्रतिरक्षी तंत्र है डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड कार्पसल्स, उसी का एक प्रकार है फाइगोसाइट्स। अगला प्रश्न है, हरी पत्तेदार तथा पीली सब्जियों का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? Vitamin K, retinol, beta carotene और विटामिन डी। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होता है बीटा कैरोटीन। हरी पत्तेदार सब्जियों में और पीली सब्जियों में पाया जाने वाला फल है, ये तत्व है। खुला पकाने की अपेक्षा प्रेशर कुकर में पकाने से ज़्यादा पोषक तत्व तो सुरक्षित रहते हैं, क्योंकि प्रेशर कुकर में पकाने में कम समय लगता है, प्रेशर कुकर में कम पानी लगता है, प्रेशर कुकर कम तापमान पर पकाया जाता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सबसे सही हमको क्या लग रहा है? सबसे सही option number A, pressure cooker पकाने में क्या होता है, टाइम बचता है। और ये क्या है, हमारा टाइम को सेव करने का इक्विपमेंट है। अगर मैं सरल शब्दों में कहूँ तो कार्य सरलीकरण का एक उपकरण है। निम्नलिखित में कौन सा समूह अमानवीय साधनों का है? आय, शक्ति और समय, बिजली समय और आय, समय, मुद्रा, रुचि और कौशल, समय, मुद्रा, योग्यता। तो यहाँ पर आय, शक्ति और समय, यहाँ पर ये करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, नमदा नमदा धागे से नहीं बनता बल्कि किससे बनता है? ढीले रेशे से, फीते से, साटिन से, संजाक से। तो नमदा जो है वो क्या है? ये कश्मीरी रग है, ठीक है, रग जो फर्श पर की बिछाया जाता है और यह ढीले रेशों से बनता है। और इसमें क्या जो जो कोर्स कोर्स वूल होते हैं और उनके साथ में कॉटन कॉटन का जो फाइबर होता है, छोटे छोटे स्टेपल फाइबर्स होते हैं, उनको मिला करके इसका निर्माण किया जाता है। और नमदा कश्मीर में बनने वाली रग्स है, यहाँ से ये पहचानी जाती है। कौन सा आउटपुट डिवाइस है? कीबोर्ड, माउस, स्कैनर और मॉनिटर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होता है मॉनिटर, क्योंकि मॉनिटर पर हम जो भी लिखते हैं उसका रिजल्ट हमें मॉनिटर पे देखने को मिलता है। स्कैनर की जगह हाँ अगर प्रिंटर होता तो ये करेक्ट आंसर हो जाता। गैर मानव संसाधन इनमें से किस रूप में भी जाने जाते हैं? गैर मानव संसाधन मतलब अमानवीय संसाधन। तो क्या है? अभौतिक संसाधन, प्रबंधन संसाधन, ऊर्जा संसाधन या भौतिक संसाधन। तो अमानवीय तत्व क्या है? भौतिक संसाधन ही हमारे अमानवीय तत्व हैं। मानवीय जो आपका रिसोर्सेज है, ह्यूमन रिसोर्सेज, इसकी भी वीडियो पड़ी हुई है, आप वहां से पूरा रिसोर्सेज देख लें। अनीमिया किसकी कमी से होता है? विटामिन ए, सी, डी और बी ट्वेल्व। तो यहाँ पर आंसर होता है विटामिन सी की कमी से क्या होता है? अनीमिया हो, सॉरी विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से अनीमिया होता है। और ये कौन सा अनीमिया होता है? स्पेशली इसका नाम है, इसका नाम क्या है? Pernicious anaemia. Okay, vitamin B twelve की, और अगर बी नाइन की बात कर दे तो हम यहाँ पर मेगाब्लास्टिक अनीमिया।
ठीक, तो ये इसको आप याद रखिए, अक्सर मैच करने के लिए भी एग्जाम में आ जाता है या फिर अलग से भी प्रश्न पूछ सकते हैं। भारतीय परिवारों में विवाह विच्छेद का प्रमुख कारण है विवाह विच्छेद के कानून को सरल होना, पढ़ी लिखी पत्नी होना, स्त्रियों का कामकाजी होना, एक दूसरे की कमियों को सार्वजनिक करना। तो करेक्ट आंसर क्या है? एक दूसरे की कमियों को सार्वजनिक करेंगे। अगर हम एक दूसरे की कमियों को दूसरों को बताएंगे तो क्या होगा? हमारे अंदर मतभेद बढ़ेंगे और विवाह विच्छेद जैसी समस्या आ सकती है। गृह कार्य संबंधी क्रियाओं की वैज्ञानिक विधि है कला, विज्ञान, वाणिज्य, गृह विज्ञान। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, गृह विज्ञान। गृह कार्य के संबंधी जो क्रिया है अगर वैज्ञानिक है तो वैज्ञानिक विधि क्या है? तो स्टेप वाइज कार्य होते हैं। अल्फा टॉक्सिन पाए जाते हैं किसमें? मूंगफली में, सेब में, दूध में, पनीर में। तो आपके जो अल्फा टॉक्सिन हैं वो किसमें पाए जाते हैं? मूंगफली में पाए जाते हैं। टेम्पे बना होता है, टेम्पे किससे बना होता है? ये एक प्रकार का शेक है जो कि आपसे किससे बना हुआ होता है? सोयाबीन से बना हुआ होता है टेम्पे। और ये क्या करता है? आपके शरीर निर्माणक पदार्थ में से एक है। अगला है हेपेटिक कोमा में निम्नलिखित प्रकार का आहार दिया जाता है। अधिक प्रोटीन युक्त, कम प्रोटीन युक्त, अधिक कार्बोहाइड्रेट युक्त, अधिक प्रोटीन, अधिक कैलोरी युक्त। तो क्या होता है? बहुत ज़्यादा हेपेटिक कोमा में जाने की कंडीशन में क्या होता है? बहुत ज़्यादा बॉडी लॉस होता है, जिससे कि प्रोटीन की जरूरत होती है और शरीर को बिल्कुल भी ऊर्जा नहीं मिलती, इसलिए कैलोरी की जरूरत होती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होता है। गतिशील संतुलन से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? प्रोटीन ऊर्जा का अनुपात। तो जो ये आपका गतिशील संतुलन है इससे क्या तात्पर्य है? प्रोटीन और ऊर्जा का अनुपात। इसका अनुपात बनाए रखना होता है, नहीं तो मैल न्यूट्रिशन जैसी समस्या हो जाती है। ए ऑप्शन सही था, वैसे ऊपर दिया हुआ होगा, हम इसको देखेंगे उधर। कैल्शियम फास्फोरस अनुपात खनिज लवण संतुलन का उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए जो मैंने आपको बताया वो करेक्ट है। पीने के पानी का टीडीएस होना चाहिए, कितना होना चाहिए? पंद्रह एम जी, तीन सौ से पाँच सौ एम जी, पाँच सौ से छः सौ एम जी, पचास से एक सौ पचास एम जी। तो पीने का पानी का टी डी एस यहाँ पर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर क्या होता है? पचास से एक सौ पचास एम जी। लेकिन सबसे पहले तो हम देखेंगे कि टी डी एस का फुल फॉर्म क्या है। तो इसमें टोटल डिजॉल्व सॉलिड, क्योंकि आजकल फुल फॉर्म भी कॉमन चीज़ों की पूछ ही लेता है, तो आप इसको लिख लें टोटल डिजॉल्व सॉलिड, ठीक है। फिर उसके बाद मतलब पानी में जितने जो आपके अकार्बनिक तत्व घुले हुए हैं वहाँ उसकी बात यहाँ पर हो रही है। और इसका टीडीएस कितना होना चाहिए पानी का? पचास से एक सौ पचास लेगा। अगर ऑप्शन में अस्सी से एक सौ पचास आता है तो आप इसी पे टिक करेंगे, अस्सी से एक सौ पचास पे। शैशवावस्था में बच्चे में कौन से संवेग नहीं होते? आनंद, क्रोध, उत्साह, डर। तो जब बच्चा छोटा होता है तो उसमें कौन सा संवेग नहीं होता है? डर नहीं होता। कैसे नहीं होता है? कैसे नहीं होता है उनके अंदर डर? तो अगर आप उसको ध्यान से सोचें तो आपको, अगर मान लीजिए कोई स्नेक है, सांप है यहाँ पे, ठीक है, सांप है और बच्चा यहाँ पर क्या कर रहा है? खेल रहा है, तो वो क्या करेगा? इसको पकड़ करके इसके साथ खेलने लगेगा, चाहे ये उसको हानि ही पहुँचाए। तो इसी सब चीज़ों से हम समझते हैं कि क्या होता है, शैशवावस्था में डर नहीं होता है। दो वर्ष तक की अवस्था होती है, इसमें बच्चा किसी चीज़ से डरता नहीं। कुत्ता, बिल्ली, ये सारी चीज़ें हैं, उनके सामने अपना हाथ रख देता है, वो समझता नहीं है कि इन चीज़ों से हम डर जाएंगे, तो डर जो है ये नहीं होता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्यूफा का उदाहरण है? ओलिक एसिड प्यूफा का उदाहरण नहीं है पूछा है, ठीक है। तो oleic oleic acid, linoleic acid, linolenic acid और आर्किडोनिक एसिड। तो आप इसको याद रखें कि जो है ये जो ओलिक एसिड है ये किसका, प्यूफा का नहीं बल्कि किसका उदाहरण है, ये म्यूफा का उदाहरण है। और इसमें क्या होता है, आ, हाँ ये आपका प्यूफा का उदाहरण नहीं है, तो यहाँ पर आ, आ, आंसर होता है ओलिक एसिड, ये प्यूफा का उदाहरण है। लिनोलिक एसिड, लिनोलिनिक एसिड और आर्किडोनिक एसिड क्या है, ये हमारे प्यूफा का उदाहरण है। अच्छा, म्यूफा प्यूफा क्या है और सैचु और आपका सैचुरेटेड फैटी एसिड एक ये भी है आपका, ठीक है। तो मैं बॉन्ड के आधार पर बता दूं, जो आपका सैचुरेटेड फैटी एसिड होता है जो कि बैड फैटी एसिड होता है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, इसमें जो इसमें कोई भी डबल बॉन्ड नहीं होता, जीरो डबल बॉन्ड, कोई भी डबल बॉन्ड नहीं होता। फिर उसके बाद आपका आता है MUFA, mono unsaturated fatty acid. तो जो आपका मोनो अनसैचुरेटेड फैटी होता है ये क्या है, ये बहुत ही गुड, बहुत ही अच्छा होता है। कैसा होता है, अच्छा होता है। इसमें क्या होता है, सिंगल, एक मतलब सिंगल डबल बॉन्ड होता है। इसमें क्या होता है, सिंगल डबल बॉन्ड होता है और ये आपके एचडीएल को बढ़ाता है और एलडीएल को क्या करता है, कम करता है। एचडीएल क्या है, गुड कोलेस्ट्रॉल है, ठीक है, उसको बढ़ाता है, ठीक। और ये एलडीएल आपका बैड कोलेस्ट्रॉल है और इससे क्या होता है, जो कार्डियक रोग है उसमें क्या होता है, कमी आने की संभावना होती है। कार्डियक का मतलब हार्ट से संबंधित जो डिजीज़ हैं, हाँ, उससे उसको कम करने की संभावना हो जाती है। तो ये आपका हो गया आपका मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, इसका एग्जाम्पल आपका मस्टर्ड ऑयल भी है, ठीक है। फिर अब हम बात करें पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, जिसका कि एग्जाम्पल ये दिया हुआ है। तो पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो है वो आपके ये फैटी एसिड होते हैं जो कि इसमें क्या होता है, डबल मतलब दो डबल बॉन्ड, दो या दो से अधिक है, टू और मोर, इसमें दो या दो से अधिक क्या होते हैं, डबल बॉन्ड होते हैं। तो इस तरह से मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि जो सैचुरेटेड फैटी एसिड है उसमें कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, जो आपका मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है वो गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, हेल्थ के लिए अच्छा है। वो मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जो है वो उसमें क्या होता है, सिंगल डबल बॉन्ड होता है, और पॉली अनसैचुरेटेड एसिड में दो या दो से अधिक डबल बॉन्ड होते हैं, ठीक। अब अब आगे प्रश्न की ओर, खाद्य पदार्थ के कार्यों के आधार पर निम्नलिखित को रक्षात्मक खाद्य कहा जाता है। कार्यों के आधार पर है रक्षात्मक, अभी मैंने बात की थी सुरक्षा की बात कही थी, तो विटामिन किसमें सबसे ज़्यादा पाएंगी, हरी पत्तेदार सब्जियों में।
मंडुआ, चावल, ये सब चलिए तो कोई मतलब नहीं है उसका। फिर उसके बाद लिनिन कहाँ से प्राप्त होता है? लिनिन हमें फ्लैक्स नामक पौधे से प्राप्त होता है। मैंने आपसे बताया, मैंने क्लासिफिकेशन कर दिया, आप उसको देख सकते हैं। प्रोटीन में कितने प्रतिशत लगभग नाइट्रोजन होती है? तो जो हमारा प्रोटीन है उसमें दस प्रतिशत, सोलह प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और छः प्रतिशत। तो प्रोटीन में हमारी जो नाइट्रोजन की ये बात कर रहा है वो कितना होती है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है कि प्रोटीन में नाइट्रोजन सोलह प्रतिशत होती है। और इसमें प्रोटीन में क्या मुख्य रूप से क्या क्या चीज़ें? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और सल्फर और नाइट्रोजन तो है ही, ठीक है। सल्फर और नाइट्रोजन जैसे तत्व प्रोटीन में मिले हुए होते हैं। अगला प्रश्न है, एक शिशु 6 से 12 माह की सामान्य हृदय गति कितनी होती है? 17 से 100 प्रति मिनट, 100 से 160 प्रति मिनट, 80 से 140, 150 से 80 प्रति मिनट। अच्छा, तो मैं बात करूं यहाँ पे क्या कह रहा है, एक शिशु जो 6 से 12 माह का है, 6 से 12 माह का अगर वो है तो उसकी कितनी हो जाएगी? 80 से 140 आपकी पर सेकंड के हिसाब से, सॉरी पर मिनट के हिसाब से उसकी हार्ट बीट चलेगी। अच्छा, कॉमन मैन की कितनी है? वैसे तो 72 हम कहते हैं, लेकिन 70 से 90 के बीच में होनी चाहिए। और साथ ही साथ में जब एक शिशु अगर जब पैदा होता है तब उसके हृदय की धड़कन क्या होती है? जो आपको 140 से ऊपर का ऑप्शन मिलेगा उसी पर लगा दीजिएगा 140, जब नवजात बच्चा जब होता है। समाज की बुनियादी इकाई कौन सी है? स्कूल, अस्पताल, मंदिर, परिवार। तो प्रथम पाठशाला क्या है? परिवार है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर, पहली यूनिट क्या है? परिवार है। और पहला अध्यापक, पहला गुरु कौन है? माँ है बच्चे का। अगला प्रश्न, यौवनावस्था को विभाजित किया गया है पांच अवस्थाओं में, चार अवस्थाओं में, तीन अवस्थाओं में, दो अवस्थाओं में। तो जो यौवनावस्था है उसको कितने कितने भागों में विभाजित किया गया है? दो अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। तो अब ये कौन कौन सी अवस्थाएं हैं? ये हैं आरंभिक किशोरावस्था और उत्तर किशोरावस्था। मतलब जब प्यूबर्टी स्टार्ट होती है, प्यूबर्टी कब? ये थर्टीन ईयर की एज में जब गर्ल्स को, तो थर्टीन से सिक्सटीन ईयर ये आपका उत्तर हो गया, पहले वाला हो गया या आरंभिक हो गया, और सोलह से लेकर के अट्ठारह तक ये आपका क्या हो गया, आपका उत्तर किशोरावस्था हो गई। सत्रह, इसको सत्रह भी आप कर सकते हैं, उत्तर किशोरावस्था हो गई। फिर अगला प्रश्न है हमारा, पाँच वर्ष के बच्चे को तेज बुखार है और हम उसको निगल निगलने में तक, अच्छा गले की जब भी बात होगी तो आप ध्यान रखेंगे, टॉर्च से देखने पर उसकी क्या हलक भी सफ़ेद नजर आ रही है, और यह लक्षण किसका है? इन्फ्लुएंजा का, निमोनिया का और कफ का या डिप्थीरिया का। तो हम जानते हैं गलघोटू डिप्थीरिया गले की बीमारी है और इसमें क्या होता है, गले गले के अंदर क्या होती है, एक सफ़ेद रंग की झिल्ली हो जाती है, जिससे कि हमें निगलने में हम्म, निगलने में जो कि खा भोजन को हम क्या करते हैं, अंदर करते हैं अपने आहार नाल से अंदर करते हैं, वही वो जो क्रिया है वो उसी उसी को हम निगलना कहते हैं। और यहाँ क्या है, डिप्थीरिया यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है, आंसर नंबर डी। अगला प्रश्न है, पटोला वस्त्र का संबंध किस राज्य से है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात से और उड़ीसा से। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है वो गुजरात से। तो पटोला कहाँ से संबंधित है? ये गुजरात से संबंधित है। और पटोला जो वस्त्र है वो पाटन नामक, गुजरात के पाटन नामक स्थान से यहाँ पर मतलब किया जाता है। यहाँ की ये ट्रेडिशनल ये क्लोथिंग है। और इसमें क्या होता है, ताने और बाने के जो धागे होते हैं उनको अलग-अलग डाई किया जाता है। डाई करने के बाद बहुत ही सुंदर वस्त्रों का निर्माण किया जाता है। और इसमें कौन सी डाई होती है? इसमें रसिस डाई होती है। इस तरह का प्रश्न भी पूछा गया है कि पटोला में कौन सी डाई होती है, तो रसिस डाई होती है। और इसमें ताने और बाने के धागों को अलग-अलग रंगा जाता है। ठीक है, यहाँ पे फाइबर्स को ही हम डाई कर लेते हैं। हाँ, जो, जो, आ, जो धागे हैं उनको ही हम अलग-अलग डाई कर लेते हैं। बुनाई करने के बाद नहीं, बुनाई करने से पहले ही उसको कर लेते हैं। ठीक है, तो इसको इक्कत के नाम से भी जाना जाता है। डॉक्टर किलपैट्रिक द्वारा दी गई शिक्षण विधि कौन सी है? ऐतिहासिक योजना विधि, प्रदर्शन विधि, प्रयोग विधि। तो क्या होता है, किलपैट्रिक ने कौन सा मेथड दिया? इन्होंने प्रोजेक्ट विधि दी। और जो प्रोजेक्ट विधि किलपैट्रिक महोदय ने दी है उसमें क्या कि जैसे किसी चीज़ की आप योजना बना करके कार्य करते हैं, जो कि हम सब करते ही हैं, हाँ, किसी चीज़ की आपका योजना बना करके कार्य करेंगे तो वो क्या होगा, ज़्यादा दिनों तक चलेगी, आसानी से हर चीज़ आपको उपलब्ध हो जाएगी और आपकी हानि होने की संभावना भी बहुत कम हो जाती है। जिला स्तर पर जिन उपभोक्ता शिकायतों को निपटाया जा सके उनकी राशि कम से कम होनी चाहिए। उनकी राशि कितनी होनी चाहिए? बीस लाख तक होनी चाहिए। ये जो आपकी ये नया नया भी आपका आ गया है, जो उपभोक्ता आपका विधेयक है वो क्या हो गया है, ये नया भी आ गया है और इसमें कुछ नई गाइडलाइंस भी आई हुई हैं, आप उसको देख लें एक बार। अगला है, किस टाके का प्रयोग बॉर्डर बनाने के लिए किया जाता है? हेरिंगबोन रोप टाका, बुल, बुलन टाका और फैगोटिन टाका। तो जो ये है बॉर्डर बनाने के लिए किया जाता है तो वो कौन सा टाका है? हेरिंगबोन टाका है। हेरिंगबोन टाका कपड़े के दोनों ओर जो आपकी वो होती है, ये जो एज होती है दोनों, ठीक है, इसी पर क्या किया जाता है, इसको इसके ऊपर इस धागे मतलब इसका हेरिंग बोन स्टिच का प्रयोग किया जाता है। और जो ये है इसमें इस प्रकार की कढ़ाई होती है। जो आपके कपड़े की जो जो किनारी होती है उस किनारी को क्या किया जाता है, उस जो बॉर्डर है उसी बॉर्डर को के ऊपर इस पर इस तरह से इस तरह का आता है, इस तरह की संरचना दिखाई देती है और इस तरह से यहाँ चिकनकारी की तरह ऐसे ऐसे करके धागे पीछे के साइड में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये बॉर्डर को सुंदरता, सुंदर बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है हेरिंग बोन स्टिच का। जागरूक उपभोक्ता बनने के लिए व्यक्ति को क्या होना चाहिए? बिल लेना आवश्यक नहीं है, विज्ञापन से प्रभावित होना चाहिए, उपभोक्ता अधिकारों के प्रति जागरूक होना चाहिए, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमें अपने अधिकार को जाना चाहिए, जो हमारे कंज्यूमर राइट्स हैं, जागो ग्राहक जागो, ठीक है, तो उसका हमें क्या होना चाहिए? ज्ञान होना चाहिए। गेहूं में पाया जाने वाला प्रोटीन, गेहूं में पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? ग्लूटिन नामक प्रोटीन किसमें पाया जाता है? गेहूं में पाया जाता है। और जो ये ग्लूटिन है, ग्लूटिन, क्योंकि आपको ग्लूटिन डाइट का क्वेश्चन भी आ जाता है, तो इससे कौन सा रोग होता है? सीलियक रोग हो जाता है। कौन सा? सीलियक रोग। जैसे कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनको कि ग्लूटेन से एलर्जी होती है, तो वो गेहूँ तथा गेहूँ से बने हुए उत्पादों का उपभोग नहीं कर पाते, मतलब कि खा नहीं पाते हैं। तो इससे कौन सी कौन सी हो जाती है? सीलियक, है, सीलियक नामक डिजीज़ हो जाती है ग्लूटेन से, ठीक। ग्लूटेन ये एक प्रकार का ये प्रोटीन है जो कि आपके किस में पाया जाता है? गेहूँ में पाया जाता है। और कुछ ऐसी ग्लूटेन फ्री डाइट्स भी कुछ आप देखेंगे, कुछ डिब्बों के ऊपर लिखा रहता है जिसमें ग्लूटेन का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं हुआ रहता है। इसमें क्या होता है, जो उनका इंटेस्टाइनल ट्रैक होता है, एलर्जी, उसको क्या होती है, इससे एलर्जी होती है। और जैसे ही ये एंट्री करता है, बस पेशेंट को कहीं मतलब कि पेट खराब या इस तरह से कुछ भी हो जा, इस तरह के लक्षण देखने को मिल जाते हैं सीलियक रोग में। मतलब बहुत ज़्यादा पेट को बहुत नुकसान करता है, मोशन गड़बड़ हो जाता है। भोजन के साथ जुड़े कैंसर कारक पहचानिए। प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले कीटनाशी, फिर आपके एम्स्परजिलस और पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, उक्त सभी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है कि जो भोजन के साथ जुड़े कैंसर, जो भोजन में हम खा लेते हैं और खास करके जो हमारे प्रिजर्वेटिव्स हैं और हमारे जो पेस्टिसाइड्स हैं वो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाते हैं। तो आंसर होता है उपयुक्त सभी। एक एल आकार का कैबिनेट व्यवस्था उपयुक्त होती है केवल छोटी रसोई के लिए, केवल बड़ी रसोई के लिए। तो यहाँ पर एल आकार की कैबिनेट व्यवस्था किसके लिए उपयुक्त होगी? ये बड़ी रसोई के लिए उपयुक्त होगी। आगे का ऑप्शन मैं बता दूंगी, करेक्ट आंसर ये है। अगर हमारा मान लीजिए ये किचन है और हमने इसमें व्यवस्था की है, जो कैबिनेट है हमारा कुकिंग रेंज है, यहाँ इधर सिंक वाला एरिया है, और हमने क्या किया, यहाँ बड़ा सा हमारा किचन है, तो हमने क्या किया, जो ये वाली जो वॉल खाली है हमने यहाँ पे अपनी डाइनिंग टेबल सेट कर ली और हम क्या यहाँ पर सब सब लोग बैठ गए खाना खाने के लिए, और ये हमारा, हमें अलग से डाइनिंग टेबल को सेट करने की ज़रूरत नहीं है। तो एल आकार, जो ये एल आकार की कैबिनेट व्यवस्था है ये क्या बड़ी रसोई के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त होती है। अगर आपकी रसोई बड़ी है तो आप यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी, खाने की मेज़ को भी ऐड कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, हाँ, पिसीकल्चर आपका ये है रेशम की खेती को कहते हैं। यहाँ पे आपका सी और डी जो ऑप्शन है ये यहाँ पर इसका कोई मतलब नहीं है। हाँ, फिर उसके बाद रेशम की खेती, रेशम की खेती उत्पादन को कहते हैं। क्या कहते हैं? पिसीकल्चर, सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर, सेरीकल्चर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो रेशम की जो खेती होती है उसको क्या कहते हैं? जो रेशम कीटों का उत्पादन, जो आपकी मलबरी लीव्स के ऊपर जिनका उत्पादन किया जाता है, खेती की जाती है, वो कौन सा है आपका? सेरीकल्चर के अंतर्गत आता है। बिल्कुल आपको भूलना नहीं है। रेशम ये, और इसको क्या बोलते हैं? सिल्क बोलते हैं ना। तो आपका रेशम है आपका जो, आप सिल्क का सा लीजिए और रेशम का रा लीजिए, इस तरह से आपको याद रहेगा सेरीकल्चर। पिसीकल्चर क्या है? हमारे फिश के उत्पादन को पिसीकल्चर के नाम से जाना जाता है। प्रोटीन की कमी से बच्चों में यह रोग दिखाई देता है। कौन सा रोग दिखाई देता है? मेरास्मस, क्वाशियारकर, रतौंधी, स्कर्वी। अच्छा, प्रोटीन की कमी से आप देखिए कौन सा रोग? क्वाशियारकर नामक रोग दिखाई देता है। ये पता नहीं क्या, प्रोटीन की कमी से आपको कौन सा रोग दिखाई देगा? आपको एक मिनट, थोड़ा सा कुछ गड़बड़ सड़बड़ हो गया। प्रोटीन की कमी से बच्चों को यह रोग दिखाई देता है, तो क्वाशियारकर यहाँ पे करेक्ट आंसर होता है। जब हम प्रोटीन की कमी की बात करते हैं, यहाँ पर प्रोटीन की आपकी कमी हो गई तो ये आपको क्वाशियारकर हो जाएगा, ठीक है, प्रोटीन प्लस एनर्जी, तो उससे क्या होगा? मेरास्मस हो जाएगा। अगर प्रोटीन एनर्जी दोनों होता तब मेरास्मस होता और क्वाशियारकर रतौंधी विटामिन ए की कमी से, स्कर्वी विटामिन सी की कमी से। फिर आंत्रेतर पोषण का क्या अर्थ है? तो जो आंत्रेतर पोषण है मतलब आंत में जो पोषण दिया जाता है, नसिका नली से भोजन कराना, नस के द्वारा भोजन कराना, अनुपूरक पोषण कराना तथा सूखा भोजन करना। तो आंत्रेतर, आप ध्यान देंगे कि आंत्रेतर क्या है कि आंतों के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर बीमारी की दशा में रोगी को व्यक्ति मुंह द्वारा आहार नहीं ग्रहण कर पाता क्योंकि भोजन चबाने व निगलने में काफ़ी कठिनाई होती है। ऐसी परिस्थिति में क्या किया जाता है? भोजन को आपकी नसिका नली के द्वारा दिया जाता है, मतलब नाक पर क्या हो जाती है, ट्यूब लगा करके, और उस ट्यूब को कहाँ लेकर के जाते हैं? इंटेस्टाइन में डायरेक्ट इंसर्ट कर देते हैं, वहाँ उस तरह से भोजन चला जाता है। अच्छा, ये आपका टीपीएन है, आपका टोटल पेरेंटल न्यूट्रिशन और आपका पेरेंटल न्यूट्रिशन। तो कभी टाइम अगर मिला मुझे और आगे अगर प्रश्न आया तो मैं ज़रूर इसको आप बताने की कोशिश करूँगी कि ये है क्या, क्योंकि अक्सर यहाँ से पूछ लिया। अगर आंत्र की बात हो जाती है तो आप जानिए नसिका नली के द्वारा सीधे आपके इंटेस्टाइन में क्या किया जा रहा है, इंसल्ट करा दिया जा रहा है। भारतीय गृह विज्ञान संघ का प्रथम सम्मेलन 1950 में कहाँ हुआ? चेन्नई में, केरल में, पूना में, लुधियाना में। तो ना पूना में होगा और ना लुधियाना में होगा, और हम सभी जानते हैं साउथ सबसे आगे है, तो केरल में हुआ नहीं था और आंसर हो जाता है आपका चेन्नई। तो आप याद रखेंगे चेन्नई मद्रास में गृह विज्ञान के सम्मेलन उन्नीस सौ बावन में हुआ, जो आपकी सामुदायिक विकास योजना है उसी के साथ साथ में इसका भी काम हुआ है। आराम की अवस्था में एक स्वस्थ व्यक्ति के हृदय की प्रति मिनट प्रवाहित होने वाले रक्त की मात्रा कितनी होती है? कुछ प्रश्नों में थोड़ा कॉमन सेंस आप लगा लेंगे, लगभग दो लीटर, लगभग तीन लीटर, लगभग चार लीटर, लगभग पाँच लीटर। तो क्या होगा? लगभग पाँच लीटर, पाँच से छः लीटर हमारे बॉडी में रक्त ही होता है। तो क्या होता है? लगभग पाँच लीटर जब हम सो मतलब आराम की स्थिति में होते हैं तो पाँच लीटर रक्त का क्या होता है? प्रवाहित होता रहता है। मुंडेल सूची के द्वारा स्तरों को निर्धारित किया गया है। मुंडेल सूची जो है ये एग्जाम वालों का फेवरेट टॉपिक है। यहाँ से प्रश्न आते ही आते हैं। मैंने आपको बताया था मुंडेल क्लासेस ऑफ चेंज की बात की थी, तो उसमें मैंने बता दिया था कि पांच प्रकार के, आंख बंद करके मुंडेल को पांच प्रकार से आप याद कर लेंगे। ठीक है, तो उन्होंने क्लासेस ऑफ चेंज कितने दिए हैं? पाँच दिए हैं। वर्णांधता क्या है? हीनताजन्य रोग है, चयापचयिक, अनुवांशिक रोग, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वर्णांधता मतलब कि आपकी कलर ब्लाइंडनेस, वो क्या है? एक अनुवांशिक रोग है। तो उसमें कौन कौन से रंग भाई नहीं दिखते ये भी आपको जानना चाहिए। हरा, नीला, इन दोनों रंगों में क्या होती है? पहचान नहीं हो, सॉरी हरा और लाल, यहाँ पे कट कर देते हैं, हरा और लाल, इन दोनों रंग में क्या होती है? पहचान नहीं हो पाती है और ये एक अनुवांशिक रोग है। नायलॉन कपड़े के तंतु इससे बनते हैं, नम से, वेट से, ब्लो से, ड्राई से, मेल्ट से। तो नायलॉन कपड़े के तंतु जो हैं, नायलॉन क्या है? हमारा कृत्रिम फाइबर है और इसको क्या किया जाता है? मेल्टिंग प्रक्रिया की जाती है ना, इसका जो पॉलीमराइजेशन होता है, इसके चिप्स बनते हैं, फिर उसको मेल्ट करते हैं, फिर स्पिनरेट से, जैसे इस तरह से स्पिनरेट है, स्पिनरेटर से क्या करते हैं, इसको गुजारते हैं। ये स्पिनरेटर है, ठीक है, यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ पे छोटे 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 छिद्र होते हैं और यहाँ पर क्या होता है, लिक्विड आता है और यहाँ से इस तरह से धागे निकलते हैं। तो कौन सी है जो मेल्ट वाली कताई, इस पर स्पिनिंग होती है। व्यक्ति का सामान्य वजन कितने प्रतिशत अधिक होता है तो मोटापा कहलाता है। तो सामान्य वजन से अगर 20 प्रतिशत अधिक हो जाए तो क्या कहलाता है, ओबेसिटी की कैटेगरी में आ जाते हैं। नवजात शिशु आमतौर पर इससे पीड़ित रहते हैं। आंतों के संक्रमण से, माता द्वारा यौन संक्रमित रोगों से, नवजात पीलिया से, अति सक्रियता से। तो यहाँ पे जो शिशु हैं ये यही बता सकते हैं जिन्होंने प्रश्न बता बनाया है कि नवजात शिशु किससे अधिक संक्रमित होते हैं। तो जॉन्डिस भी उनको हो जाता है और ये जो पहला है कि आंत्र संबंधी रोग, बार बार लूज मोशन होना, ये भी होता है और माता द्वारा यौन संक्रमित रोगों से भी होते हैं। तो ये सारी चीज़ें पास पास हैं। अब इसमें से जो आपको आंसर सही लगे वो आप अपने हिसाब से चुन लीजिए। अगर मैं मैं कहूँ तो माता द्वारा यौन संक्रमित रोग से, क्योंकि आंसर शीट में ऐसा है तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है। निम्नलिखित में से कथन क्रोमेटोग्राफी को परिभाषित। अच्छा, क्रोमेटोग्राफी क्या है? जलीय अपघटन के लिए उपयुक्त तकनीकी, घटकों को जोड़ने के लिए उपयुक्त तकनीकी, मिश्रणों को बांधने के लिए प्रयोगशाला तकनीकी मिश्रणों को पृथक करने के लिए प्रयोगशाला तकनीकी। तो जलीय अपघट, अपघटन के लिए प्रयुक्त तकनीकी को क्या कहते हैं? क्रोमेटोग्राफी कहते हैं। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होता है। अगला प्रश्न है, वह मीनू खाद्य पदार्थों की कीमत अलग अलग रखी जाती है, ठीक। फिक्स मेन्यू में जो आपका ये तय मेन्यू है, मतलब ये फिक्स है, ठीक है। तो और आपका डिजोर मनी मतलब किसी के मीनू ऑफ द डे के नाम से भी जाना जाता है। और टेबल डी हॉटे मेन्यू मतलब टेबल से आप याद रखिए कि टेबल पे किसी ने खाना हमको ऐसे पूरा रख दिया, थाली बनी बनाई रख दी, और उस थाली का प्राइस क्या होता है, फिक्स होता है। तो ये क्या है हमारा टेबल डी हाटे मेनू है। एला कार्टा मेनू मतलब अलग अलग करके, एला कार्टा मेन्यू इस तरह से आप याद करेंगे तो याद रहेगा आपको, अलग अलग करके। तो अगर अलग अलग करके कीमत बनाई गई तो वो एला कार्टे मेन्यू के अंतर्गत आती है, और ये हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होता है। निम्न में से कौन सी विशेषता संयुक्त परिवार की नहीं है? सामूहिक निवास, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, सभी व्यक्तियों द्वारा अर्जित धन एक स्थान पर एकत्रित करना, पारस्परिक अधिकार एवं कर्तव्य। तो ये सारा तो क्या, ये तो हमारी वो हो गई, हम एक साथ रह रहे हैं तो ये सारी चीज़ें बस कि क्या नहीं मिलता हमको, व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं मिलती, जो कि बहुत प्यारी है। किसमें? ज्वाइंट फैमिली में। बैक्टीरिया जो दूध दूध को दही में परिवर्तित करता है वो क्या कहलाता है? ई कोलाई, लैक्टोबैसिलस, राइजोबियम और क्लोस्ट्रीडियम। क्लास हमेशा हम लोग साइंस की बुक में पढ़ते चले आ रहे हैं। लैक्टोबैसिलस जो है यही क्या है हमारा, जो दूध को दही में परिवर्तित करता है। और क्या गुड बैक्टीरिया है ना ये। रसोई घर में आग की दुर्घटना को रोकने के लिए व्यक्ति को क्या करना चाहिए? आप खाना पकाते समय नायलॉन का कपड़ा पहन लें। अच्छा, कुछ कुछ ऑप्शन तो बड़े हास्यप्रद होते हैं। खाना पकाते समय नायलॉन के कपड़े पहन लें, खाना पकाने के बाद गैस सिलेंडर बंद कर दें, यही कायदे का लग रहा है। फिर खाना पकाने के दौरान कीट निरोधक स्प्रे का प्रयोग करें जिससे कि आग लग जाए, नहीं, ये नहीं होगा। रसोई घर में किरोसिन तेल रखें, अच्छा, जैसे कि गर्मी से आग पकड़ ले, ठीक है, तो ये गलत है ये सारे। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है कि खाना खा, पका, खाना पकाने के बाद अपने सिलेंडर की नॉब को क्या करें, बंद कर दें। वस्त्र की वह गुणवत्ता जो उसे ड्रिप ड्रॉप में सहायता करती है क्योंकि पानी उसमें अवशोषित ना हो कहलाती है, वो क्या कहलाती है आपकी? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होता है आंसर नंबर डी। अच्छा, मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो ये आर्द्रता लिखा है ना, तो ये है आपकी, ये है आपकी विकिंग प्रॉपर्टी। क्या है? विकिंग, ठीक है। गुणवत्ता जो उसे ड्रिप ड्रॉप पे सहायता करती है क्योंकि पानी उसमें अवशोषित ना हो। तो ये स्पोर्ट्समैन के कपड़े इसी के द्वारा बनाए हुए जाते हैं। जैसे इससे क्या होता है कि ये, ये क्या करता है कि जैसे आपके जैसे कॉटन के कपड़े हम लोग पहनते हैं ना, उसमें स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है ना, क्योंकि वो मॉइस्चर को बाहर से खींच लेता है और बॉडी में क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है। तो जो ये ड्रिप ड्रॉप जो है ये विकिंग की प्रणाली है। एक दिन मैं आपको विकिंग बताऊँगी कि विकिंग में होता क्या है। वैसे आप इससे डिप ड्रॉप से आप याद रखिए, विकिंग इंग्लिश में भी विकिंग लिखा हुआ आ सकता है डिप ड्रॉप। और साथ ही जो आप याद रखेंगे कि स्पोर्ट्समैन के जो कपड़े हैं वो इन्हीं जो इस पर ये डिप ड्रॉप जो का काम जो होता है वो इसी से होता है, जिससे स्पोर्टमैन के कपड़ों में उसमें क्या होता है, पसीना नहीं आता है। और वो क्या करता है, मतलब आप जैसे पसीना बॉडी में हुआ ना तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, दूसरे पॉइंट से तीसरे पॉइंट पर ले करके उसको पूरे में सर्कुलेट मतलब टहलता रहता है, जिससे कि क्या हो जाता है, अब बता ही देती हूँ विकिंग क्या होती है। क्या पूरा इस तरह से ऐसे पूरे बॉडी में आपके टहलता रहेगा और क्या करेगा, आपके बॉडी को ठंडा बनाए रखता है। मतलब उसी पानी को उसी में क्या करेगा, इधर उधर इधर उधर जाता रहेगा और उससे क्या हो जाएगा, बॉडी को ठंडा रखेगा, स्वेटिंग नहीं होती है। और स्पोर्ट्समैन के कपड़े इसी विधि के द्वारा बने हुए होते हैं। लड़े, लड़, लड़ने या उड़ने का के हार्मोन, तो लड़ो उड़ो की बात यहाँ पे कर रहा है, तो इंडोनैलिन, नॉर्डेरिन जो भी है आपका, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होता है। थायराइड ग्लैंड, दूसरा प्रोलैक्टिन, ग्रोथ हार्मोन, तो ये कुछ नहीं, जो आपकी जो हार्मोन है आपकी किडनी के ऊपर स्थित रहता है, गुर्दे के ऊपर स्थित रहता है, उसी की बात हम कर रहे हैं। ये हार्मोन यही क्या है, लड़ो उड़ो हार्मोन के नाम से जाना जाता है। सबसे अच्छा बजट कौन सा होता है? आय का बजट, घाटे का बजट, बचत का बजट, उनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर होता है आपका बचत का बजट, जिसमें कि बचत की जाए। और जो हमारी एंजल महोदया हैं उन्होंने क्या कहा, उन, उनके बजट में बचत का कोई प्रावधान नहीं है। प्रश्न ये पूछा हुआ प्रश्न है जो मैं बता रही हूँ। प्रत्येक परिवार की जीवन शैली प्रभावित होती है जीवन दर्शन से, व्यवहार से, और भी दो ऑप्शन थे लेकिन करेक्ट ये है आपका जीवन दर्शन से। तो जो ये प्रभावित होती है ये किस वजह से होती है, ये आपके जीवन दर्शन से। मतलब जैसा हमारा क्या रहेगा, जैसी हमारी वैल्यूज़ होती हैं, हमारी लाइफ की जो वैल्यूज़ हैं वही क्या है, हमारी जीवन शैली को बनाती हैं कि हम किस तरह का जीवन, जैसे हाई स्टैंडर्ड लिविंग है हमारी, जैसे हम अच्छा काम करने वाले व्यक्ति हैं या कुछ व्यावसायिक टाइप के हैं कि नहीं अपने से मतलब है, अपना काम अपने काम से काम है, दूसरों से नहीं मतलब। लेकिन हाँ, कुछ लोग को आप देखते होंगे कि उनकी वैल्यू इस टाइप की होती है, नहीं अगर ये सही है तो सही है, गलत है तो गलत है। तो ये सारी चीज़ें किस पर, आपके जीवन दर्शन पर निर्भर करती हैं। और जो ये हम विकिंग का बता रहे थे आपको कि, और विकिंग के लिए क्या जो स्पोर्ट्समैन के वस्त्र होते हैं, और ये किस चीज़ पे, पॉलिएस्टर के वस्त्र पर, पॉलिएस्टर के कपड़ों पर ये परिसज्जा की जाती है विकिंग की, ठीक है। तो विकिंग से वो बने हुए होते हैं पॉलिएस्टर, याद आ गया मुझे। चलें फिर आज के लिए इतना ही। अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको पसंद आता है तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। और कार्य सरलीकरण की पार्ट टू की वीडियो मैंने अपलोड कर दी है, जिसमें कि आपको कार्य सरलीकरण के सारे प्रश्न मिल जाएंगे, उससे ज़्यादा आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। कल हम लोग मिलते हैं वन डे वन चैप्टर में नए चैप्टर के साथ। Okay, bye bye.